Hello students, welcome to competition roof channel. विद्यार्थियों, आज हमारी जो वीडियो होगी वो कक्षा बारहवीं की पहली कविता जो हरिवंश राय बच्चन जी द्वारा रचित है, जिसको हम आत्म परिचय और दिन जल्दी जल्दी ढलता है, इसके मैं एमसीक्यूज लेकर आई हूँ। I hope आप लोगों ने अभी तक कविता को अच्छे से पढ़ लिया होगा। तो देर ना करते हुए हम वीडियो को शुरू करेंगे। आप ध्यान से अपने एमसीक्यूज के आंसर लगाइएगा, क्या उसका आंसर हो सकता है यदि आपने कविता को पढ़ लिया है। और अगर कविता को नहीं पढ़ा है तो आप पहले क्वेश्चन देख लीजिए, उसके बाद जब आप कविता पढ़ोगे तो आपके क्वेश्चन अच्छे से और भी कवर हो जाएंगे। तो सबसे पहले दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता के क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता का प्रतीकार्थ अधोलिखित में से क्या है? जीवन बहुत छोटा है, दिन बहुत जल्दी समाप्त हो जाता है, बहुत जल्दी अंधेरा हो जाता है, रात की अपेक्षा दिन वास्तव में छोटा होता है। तो यहाँ पर प्रतीकार्थ के रूप में क्या है? जीवन बहुत छोटा होता है, ए ऑप्शन हो जाएगा। बच्चे किसकी प्रत्याशा में होंगे? यहाँ पर कवि क्या बोल रहा है? तो बच्चे अपने माता पिता के आने वाले यात्री की, फिर से सूर्य उदय होने की या खुद आसमान में उड़ने की। तो बच्चे किसकी प्रत्याशा, किसका इंतजार कर रहे हैं? बच्चे घोंसलों से झांकते हुए अपने माता पिता का इंतजार कर रहे हैं। चिड़ियों के पंखों में चंचलता किस लिए आ जाती है? जल्दी घोंसले में पहुंचना है इसलिए, यह सोचकर कि सूरज जल्दी ढल जाएगा, बच्चे प्रतीक्षा में घोंसले में बैठे होंगे, उन्हें खुद ही घोंसले में पहुंचने की जल्दी है। तो आप इसका आंसर सोचिए, तो इसका आंसर होगा सी, बच्चे प्रतीक्षा में घोंसले में बैठे इंतजार कर रहे होंगे, तो इसलिए चिड़िया के जो पंख हैं उनमें और भी क्या आ जाती है, स्फूर्ति आ जाती है। कवि के पग शिथिल क्यों हो जाते हैं? यहाँ पर कवि हरिवंश राय बच्चन जी जब घर की ओर चलते हैं तब उनके जो पैर हैं वो रुक सी जाते हैं। क्यों? पहला रीज़न है कोई उससे मिलने को व्याकुल नहीं है, कोई आशा अब उनके जीवन में नहीं है, उपयुक्त दोनों या सभी गलत हैं। तो आंसर होगा सी कि उनके पैर इसलिए रुक सी जाते हैं क्योंकि उसका वो क्या है, जीवन में अकेला है और घर में कोई उसका इंतजार करने वाला नहीं है, इसके कारण उसे अब कोई आशा भी नहीं बची है। दिन जल्दी जल्दी ढलता है कि आवृत्ति से कविता की किस विशेषता का पता चलता है? कि समय की सुइयां बहुत तेजी से चल रही हैं, समय बहुत परिवर्तनशील है, सर्दियों में दिन बहुत छोटा होता है या जीवन बहुत लघु है। तो यहाँ पर बताया गया है जीवन बहुत लघु है, डी आंसर इसका हो जाएगा। हो जाए ना पथ में रात कहीं, यह किसकी आशंका है? पथिक की, पक्षियों की, चिड़ियों के बच्चों की या कवि की? हो जाए ना पथ में रात कहीं, तो यह कौन सोच रहा है कि कहीं रास्ते में ही रात ना हो जाए? पथिक सोच रहा है, तो इसका ए आंसर हो जाएगा। थका दिन का पंथी से किसकी ओर संकेत किया गया है? केवल दिन में चलने वाले यात्री की ओर, थके हुए यात्री की ओर, थके हुए मनुष्य की ओर, और ऐसे सभी मनुष्य जिनके ऊपर अपने दायित्वों का बोझ लदा हुआ है। तो कौन थक गया है विद्यार्थियों? इसका डी आंसर हो जाएगा कि जिनके ऊपर दायित्व का बोझ अधिक है, उनकी ओर कवि ने यहाँ पर इशारा किया है।
नेक्स्ट है, मंजिल भी तो दूर दूर नहीं, पंक्ति से कवि मनुष्य किस प्रवृत्ति की ओर इशारा कर रहा है? तो कवि का कैसी प्रवृत्ति है? आशावादी प्रवृत्ति है कि अभी मंजिल दूर नहीं है, आप लगे रहो। जैसे कि आपका एग्ज़ाम और आप जो है, अगर आपका अभी तक गवर्नमेंट जॉब आपकी नहीं हुई है और आप लेना चाहते हैं तो आप अपनी मेहनत करते रहिए, एक ना एक दिन आपको मंजिल ज़रूर मिल जाएगी, वो दूर नहीं है, अभी तो आपके सामने बहुत अच्छा अवसर है। नेक्स्ट, नीड़ों से बच्चों का झांकना के माध्यम से कविता में कौन सा बिंब करने का प्रयास करता है? चिड़िया के बच्चों की नादानी, घोंसले के बाहर के संसार को देखने की ललक, बच्चों का भूख से व्याकुल होना, अत्यंत व्यग्रता से किसी की प्रतीक्षा करना। तो नीड़ों से जब बच्चे बाहर की ओर झांकते हैं तो इसका आंसर क्या होना चाहिए, आप लोग बताइए मुझे। इसका आंसर होगा डी। जब अत्यंत व्यग्रता से किसी का हम इंतज़ार करते हैं तो हम क्या करते हैं, बार बार घर से बाहर की ओर देखते हैं। मुझसे मिलने को कौन विकल्प, पंक्ति में कवि ने मनुष्य की किस प्रवृत्ति की ओर इशारा किया है? तो यहाँ पर किया है निराशावादी प्रवृत्ति की ओर। विद्यार्थियों ये जो है इसके आंसर दिए गए हैं। आ, ये मैं पीडीएफ आप लोगों को दे दूंगी हमारे टेलीग्राम पे, तो आप टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए। और ये जो क्वेश्चन है इस तरीके से ही आपके क्वेश्चन एग्जाम में बने रहेंगे, तो आपको पूरी कविता अच्छे से समझ में आ जाएगी। चलिए अब हम इसकी जो दूसरी कविता है एक गीत, उसको भी हम कर लेते हैं क्वेश्चन। एक गीत कविता के रचयिता कौन है? हरिवंश राय बच्चन जी है, ये तो बताने की आवश्यकता ही नहीं है। हरिवंश राय बच्चन किस वाद के प्रवर्तक थे? तो हालावाद इन्होंने दिया था, ये इसके प्रवर्तक माने जाते हैं। जैसे अंग्रेजी में सोनेट होता है वैसे हिंदी में क्या होता है, हालावाद होता है। एक कवि एक गीत कविता हरिवंश राय बच्चन के किस संग्रह से ली गई है? तो ये ली गई है निशा निमंत्रण से। ये जब आप NCERT पढ़ोगे और जब आप कविता का आगे अगले वाले हिस्से में सारांश पढ़ोगे तो यहाँ पर साफ साफ दिया गया है NCERT में। हो जाए ना पथ में रात कहीं, यह सोचकर जल्दी जल्दी कौन चलता है? तो कौन चलता है? पंथी चलता है, जो रास्ते का यात्री होता है। पथिक के लिए मंजिल दूर क्यों नहीं है? इच्छा और उमंग के कारण, रात होने के कारण, थकने के कारण या पैरों में चंचलता होने के कारण। इच्छा और उमंग के कारण उसकी मंजिल उसे दूर नहीं लगती है। पथिक क्या सोचकर शीघ्रता से अपने जीवन रूपी मार्ग पर बढ़ता है? कहीं वह भटक ना जाए, कहीं रास्ते में रात ना हो जाए, उपयुक्त दोनों या सभी गलत हैं। तो क्या सोचकर वो जल्दी जल्दी चलता है कि कहीं रास्ते में वो भटक ना जाए और कहीं रास्ते में ही रात ना हो जाए, इसलिए वो और भी स्पीड से, तेज गति से चलना शुरू करता है। तो इसका हो जाएगा आंसर सी। मुझसे मिलने को कौन व्याकुल, वह दिन जल्दी जल्दी ढलता है। गीत का यह प्रश्न कवि के उर में क्या भरता है? चंचलता, विहलता, आक्रामकता या शत्रुता। तो यहाँ पे देखो शत्रुता तो कभी नहीं होगा, आक्रामकता भी नहीं होगा और चंचलता भी नहीं होगा। तो विहलता अर्थात उसके हृदय को वो और भी दुखी करता है। दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता में कवि हताश और दुखी क्यों है? आर्थिक हानि के कारण, अकेलेपन के कारण, अपराध के कारण या इनमें से कोई नहीं? क्योंकि यहाँ पे कवि क्या है? अकेला है, अकेलेपन के कारण ही वह हताश और दुखी हो जाता है। बच्चों की याद आते ही चिड़िया क्या करती है? रोती हैं, सोती हैं, तेज से उड़ती है या इनमें से कोई नहीं? तो क्या करती हैं यहाँ पे चिड़िया तेज से उड़ उड़ कर अपने बच्चों के पास पहुंचने का प्रयास करती हैं। कवि से मिलने के लिए कोई व्याकुल नहीं है, इससे कवि पर क्या प्रभाव पड़ता है? कवि यह सोचकर तीव्र गति से चलता है, कवि का मन घर पहुंचने के लिए आतुर हो जाता है, यह सोचकर कवि के पैरों की गति शिथिल हो जाती है, कवि यह सोचकर आराम से चलने लगता है। तो सी आंसर हो जाएगा कि यह सोचकर कवि के पैरों की जो गति है वो अपने आप ही कैसी हो जाती है, शिथिल हो जाती है। ठीक है विद्यार्थियों, ये जो है इनके साथ में आंसर भी दिए गए हैं, तो आप इनको भी देख लेंगे। चलिए नेक्स्ट है, नीड का अर्थ क्या होता है? तो नीड का अर्थ मैंने पहले ही बता दिया, घोंसला होता है। प्रत्याशा का अर्थ इनमें से क्या है? आशा के प्रति की गई एक आशा, किसी से कोई आशा नहीं, दोनों। प्रत्याशा करता है आशा के प्रति की गई एक आशा। पंथी शब्द का अर्थ यहाँ पर क्या दिया गया है? पंथी शब्द का अर्थ राही, यात्री, मुसाफिर या मंजिल, बताइए। तो यहाँ पर होगा यात्री होगा या राही होगा? एक बार तेईस का हम कंफर्म देख लेते हैं क्या होगा। तो तेईस का आंसर यहाँ पर दिया है घ, यानी कि मंजिल। ओ सॉरी, पंथी शब्द का अर्थ क्या नहीं है, हमें क्वेश्चन थोड़ा सा ध्यान से नहीं पढ़ा, जल्दी में पढ़ लिया। राही भी होगा, यात्री भी होगा और मुसाफिर भी होगा, मंजिल कभी भी नहीं होगा। तो क्वेश्चन देखो, मैंने बहुत जल्दी में गलत पढ़ लिया था, ये गलतियां हमसे पीजीटी एग्जाम में होने की भी चांसेस है, तो थोड़ा हमें रुक कर भी पढ़ना पड़ेगा। दिन जल्दी जल्दी ढलता है में कौन सा अलंकार है विद्यार्थियों, सोचिए आप लोग। रूपक, उपमा, यमक या पुनरुक्ति प्रकाश। तो यहाँ पर चौबीस का दिया है का आंसर, अर्थात कौन सा? रूपक अलंकार। याद कर लीजिएगा इसको, दिन जल्दी जल्दी ढलता है में कौन सा अलंकार है? रूपक। मुझसे मिलने को कौन विकल, यहाँ पर आ, सीधा सही है, प्रश्न अलंकार दिया गया है। नेक्स्ट है विद्यार्थियों, ये शायद से पूरे हो गए हैं हमारे क्वेश्चन। तो आप लोगों को वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और इस कविता को यदि आपने नहीं पढ़ा है तो इसको ज़रूर जाकर पढ़ें NCERT से। हरिवंश राय बच्चन जी के जीवन परिचय को भी पढ़ें, क्वेश्चन इस तरीके से रह सकते हैं। अपनी तैयारी को बहुत अच्छा कीजिए, बेस्ट कीजिए। मैं हर बार हर वीडियो में ये बात बोलती हूँ, एक भी दिन अपना समय बर्बाद ना करें, तैयारी को बेहतर तरीके से करें। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ अच्छे के साथ, कुछ नए के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।